हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं टायर कंपनी के बारे में। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूं कि M R F M R F एक ऐसा स्टॉक था दोस्तों जिन्होंने ख़रीदा उनको तो करोड़पति बना दिया, लेकिन जिन्होंने नहीं ख़रीदा, मान लीजिए कुछ लोग बच गए थे दोस्तों, वो सोच रहे थे कि मुझे दूसरा मौका कब मिलेगा ऐसा स्टॉक खरीदने के लिए जिससे मुझे भी थोड़ी बहुत तो कम से कम वेल्थ क्रिएट कर लूँ, करोड़पति नहीं कम से कम लखपति तो बन जाऊँ। ऐसा स्टॉक खरीदने के फेर में हम सब लोग रहते हैं। तो वो मौका आपके हाथ में आ चुका है दोस्तों, और वो मौका आपके हाथ से भी जाने वाला नहीं है, क्योंकि दोस्तों हम कभी भी सोचते हैं कि हमें हमारे हाथ कोई ऐसा स्टॉक लग जाए दो दो रुपया, पाँच रुपया या दस रुपये के आसपास हो, और हम उसको बहुत बड़ी क्वांटिटी में ख़रीद लें जिससे हमें बहुत अच्छा वेल्थ क्रिएट हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा मुनाफा हो। हम कभी भी ऐसे सोचते हैं, लेकिन हाँ ये भी हमें सोचना पड़ता है कि जो स्टॉक हम खरीद रहे हैं दोस्तों वो फाइनली जाके ऊपर जाना चाहिए। ऐसा स्टॉक ना हो कि दोस्तों पाँच रुपये से कल को वो एक रुपया या मान लीजिए कि वो एक रुपये से भी नीचे चला जाए, ऐसा स्टॉक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मैं आज के डेट में दोस्तों मैं आपको बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक बताने वाला हूँ, और मैं नहीं, आज आप खुद बोलिएगा, आप अपने मुंह से बोलिएगा कि हाँ अगर ऐसा होता है तो स्टॉक में इतना दम है कि आपको बहुत अच्छा वेल्थ क्रिएट करके दे सकता है, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों मंदी की वजह से, अभी जो कोरोना वायरस की वजह से क्या हुआ दोस्तों, जितने भी ऑटो सेल्स थे उनमें क्या हुआ दोस्तों, डिक्रीज़ हुआ, ठीक है। ऑटो का सेल्स नहीं हो पा रहा है। अब ऑटो का सेल्स नहीं हो पा रहा है दोस्तों, तो हम ऑटोमेटिक हम खुद बोल सकते हैं कि टायर कंपनियों का क्या हाल होगा, ठीक है, टायर कंपनियों का क्या हाल हुआ होगा, ठीक है। तो देखिए अभी ऑटो सेक्टर बहुत ज़्यादा मंदी में चल रही है, तो क्या आपको नहीं लगता कि ऑटो सेक्टर फिर से वापस ये ऊपर आएगा? क्योंकि देखिए अभी कोरोना वायरस की वजह से पूरा ट्रैफिक बंद है, कुछ भी नहीं। पहले के ज़माने वाले लोग जो है 500 किलोमीटर आ जाते थे या चले जाते थे कहीं पे। आज के डेट में भी दोस्तों, आज के डेट में भी 500 किलोमीटर रास्ता तय करके लोग अपने घर आ रहे हैं। नहीं तो दोस्तों अगर कोरोना वायरस नहीं रहता तो किसी की मजाल है कि एक किलोमीटर दोस्तों वो बाई वॉक जाए, वो भी पैसे वाले लोग। या तो दोस्तों अगर वो गरीब ही है, उसके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है दोस्तों, वो गरीब है, लेकिन फिर भी दोस्तों वो पाँच किलोमीटर रास्ता तय करने के लिए ज़रूर कहीं ना कहीं पर या बस या ऑटो का वेट करता है, जिससे वो जल्द ही जल्द पहुँच जाए। और यही टाइम आ चुका है दोस्तों कि सारे ऑटो इंडस्ट्री में आप देख सकते हो, अशोक लेलैंड में आपको 90% की गिरावट देखी गई है। और यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों टीवीएस जैसे स्टॉक में यहाँ पर देख सकते हो 56% की गिरावट है, और हीरो मोटर में दोस्तों आपको 46% की गिरावट है। मतलब हम बोल सकते हैं जितना भी ऑटो सेक्टर है दोस्तों सब मतलब तबाह हो चुका है और सब लोगों को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। लेकिन हाँ ये नुकसान दोस्तों अभी मैं आप लोगों को दो तीन रुपये का एक ऐसा स्टॉक बताने वाला हूँ जो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट निकाल के दे सकता है, वो है दोस्तों बिरला टायर। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों बिरला नाम की आपने कंपनी सुना ही होगा, टाटा के साथ बिरला को ऐड किया जाता है, लोग बोलते हैं। और बिरला सीमेंट भी है दोस्तों, बहुत तरह की वैरायटीज़ का प्रोडक्ट भी है इनका बिरला का। और जो इसका जो प्राइस चल रहा है दोस्तों थ्री रुपीज़ का प्राइस है, ओनली केवल थ्री रुपीज़ का प्राइस है। और आज के डेट में मतलब गिरते हुए मार्केट में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो लोग खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा हावी हैं, बहुत ज़्यादा हावी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा। और दोस्तों इसका जो डिलीवरी है नाइन्टी नाइन पॉइंट से नाइन, मतलब कुछ ही हिस्सा बच चुका है।
अगर मैं आपको टायर कंपनियों का आपको जो है दोस्तों एक दूसरे से कंपेयर अगर करके बताता हूँ तो यहाँ देख लीजिए बिरला का जो है दोस्तों प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों 53 के आसपास है, ठीक है दोस्तों। प्रमोटर्स की होल्डिंग 53 परसेंट के आसपास है, ये है बिरला का दोस्तों। अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर अपोलो टायर, ठीक है, अपोलो टायर मैं यहाँ पर आपको दस जो बहुत बड़े और दिग्गज में आते हैं दोस्तों, बड़े बड़े कंपनी टायर की, उसकी हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो ये है दोस्तों अपोलो टायर। अपोलो में कितना दोस्तों केवल फोर्टी परसेंट के आसपास है, ठीक है, फोर्टी परसेंट के आसपास प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। और दूसरे स्टॉक में अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर देख लिए एमआरएफ, तो भाई एमआरएफ में तो बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि ये स्टॉक बहुत ज़्यादा महंगा है, केवल 27 परसेंट के आसपास है इसमें। अगर हम सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी देखते हैं तो दोस्तों आपको वही स्टॉक में दिखाई देता है जिसमें मैंने आपको बताया था। और यहाँ पर देख लीजिए ये है दोस्तों सी ए टायर। सी ए टायर में भी क्या यहाँ लगभग अगर देखते हैं तो 46 परसेंट के आसपास ही है। और ये जो लास्ट वाला मैं आपको फाइनली दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये है जेके टायर। जेके टायर में भी यहाँ पर देख सकते हैं 56 परसेंट की शेयर होल्डिंग है दोस्तों। तो सोचिए आप कौन से स्टॉक में जाएंगे दोस्तों। ये मंदी के टाइम में आपको ऊपर वाले स्टॉक नहीं खरीदना जो बहुत बड़े है दोस्तों, आपको छोटे वाले स्टॉक खरीदना है। क्यों? क्योंकि एक छोटा सा प्लांट, एक छोटा सा पौधा दोस्तों, ठीक है, ये छोटा सा प्लांट ये आपको एक दिन इतना बड़ा प्रॉफिट दे सकता है, ठीक है, इतना बड़ा प्रॉफिट दे सकता है, इतना बड़ा। लेकिन दोस्तों ये बड़ा वाला पौधा आपको ये छोटा इतना प्रॉफिट देगा, दे सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये बड़ा हो चुका है। अगर आप देखते हैं किसी भी शेप से तो ये जो छोटा वाला पौधा है दोस्तों ये बड़ा हो चुका है, ठीक है। अब ये और कितना बड़ा होगा दोस्तों, एक दिन एक दिन इसको जाना पड़ेगा है, या हो सकता है दोस्तों किसी इकोनॉमिक प्रॉब्लम से, या हो सकता है कंपनी में किसी और प्रॉब्लम से, क्योंकि एक समय सबका आता है जिसको आप देख सकते हो। रिलायंस का भी जो अनिल अंबानी की कंपनी थी दोस्तों तीन हज़ार रुपये तक चली गई थी, आज के डेट में वो कितने पर ट्रेड कर रहा है, फोर्टी रुपीज़ के आसपास। और बिरला बिरला के यहाँ पर और देख सकते हैं और भी बहुत सारे प्रोडक्ट है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं बिरला स्वास्तिक है, यहाँ पर देख सकते हैं बिरला गोल्ड है, यहाँ तक कि दोस्तों बिरला सीमेंट भी है, ठीक है। तो ऐसे बहुत और अच्छे अच्छे ब्रांडेड क्वालिटी है जिसमें आपको ये स्टॉक आपको टक्कर देते हुए नजर आएगा। और अगर हम दोस्तों कंपनी को थोड़ा बहुत फंडामेंटली भी देख लेते हैं तो यहाँ देख लीजिए पीई रेशियो कुछ भी नहीं है कंपनी का, और जो इंडस्ट्रियल पीई रेशियो है दोस्तों वो 16 है, मतलब कि आपको ये सस्ते में मिल रहा है, ठीक है। अगर हम बुक वैल्यू देखते हैं तो दस रुपये के आसपास है, ठीक है। अगर फेस वैल्यू भी देखते हैं तो ये दोस्तों दस रुपये के आसपास है। सोचिए जिस अभी देखिए ये डिविडेंड नहीं दे रहा है, जीरो परसेंट ये डिविडेंड दे रहा नहीं दे रहा, ठीक है। अगर दोस्तों ये डिविडेंड देना स्टार्ट किया, ठीक है, तो इसका फेस वैल्यू है दस रुपया। अगर मान लीजिए दस परसेंट भी देता है तो दोस्तों ये आपको एक परसेंट भी देता है तो आपको हो सकता है दोस्तों हंड्रेड परसेंट में आपको दस रुपये दे देगा। स्टॉक का प्राइस ही कितना है, स्टॉक का प्राइस केवल यहाँ पर मान लीजिए तीन रुपये के आसपास है। अगर मान लीजिए ये दो मान लेते हैं कि एक रुपया भी डिविडेंड देता है तो बहुत है मेरे हिसाब से, अभी नहीं दे रहा है, लेकिन दोस्तों अपने फेस वैल्यू पे अगर कुछ भी डिविडेंड देता है तो अच्छा खासा आपको जो है देखा जाएगा दोस्तों। मान लीजिए फोर्टी पैसा या एक रुपये के आसपास भी देता है तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पर फेस वैल्यू तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नजर आया। और देख लेते हैं दोस्तों कितने लोग जो है खरीदने के लिए बोल रहे हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं एक भी पॉइंट नहीं छोड़ना है दोस्तों, एक भी लोग यहाँ छोड़ने के लिए रेडी नहीं आई। वो इस वजह से क्योंकि दोस्तों अगर ऑटो इंडस्ट्री चलता है तो टायर का इंडस्ट्री भी बिल्कुल चलेगा ही चलेगा, लेकिन चलेगा तो दोस्तों ये स्टॉक आपको बिल्कुल सस्ते में मिल रहा है। इसमें आप जो है केवल पाँच हज़ार रुपया या दस हज़ार रुपया लगा के छोड़ सकते हो, जिससे अगर चल गया तो आपका फ्यूचर बन जाएगा दोस्तों, चल गया तो आपका फ्यूचर बन जाएगा। और वैसे भी अगर नहीं भी चला तो आपका फाइव थाउजेंड रुपीज़ कहाँ जाएगा, ऐसे भी तो आपने स्टॉक मार्केट में बहुत सारे पैसे आप डुबा देते हो, ठीक है। तो अगर ऐसा हुआ तो देख लीजिए, ठीक है। तो ये स्टॉक जो आपको दिख रहा है दोस्तों आदित्य बिरला, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर अगर हम मैं एनएसई के वेबसाइट में दिखाता हूँ तो लोग खरीदने के लिए तो बहुत ज़्यादा रेडी हैं। और दोस्तों सारे अगर टायर इंडस्ट्री में देखते तो सबसे ज़्यादा जो है इसी पे लोग अपना जो है विचार दे रहे हैं कि यही स्टॉक जो है आपको अच्छा से अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकता है। तो आप भी खरीदो दोस्तों, और ख़रीदने के बाद आप भी अच्छा से अच्छा प्रॉफिट अर्न करो, जिससे आपके आने वाले फ्यूचर में आपका फ्यूचर ग्रेट हो दोस्तों, और आपको एक अच्छा खासा गिल बहुत अच्छा खासा जो है आप वेल्थ भी जनरेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये वो स्टॉक है दोस्तों जो आने वाले दिनों में आपको अच्छा से अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। और मैंने जितने भी अभी स्टॉक बताए हैं दोस्तों, अभी जो मैंने नेक्स्ट वीडियो बनाया था दोस्तों उसमें भी मैंने एक बजाज के स्टॉक पर वीडियो बनाया था, ठीक है। तो दोस्तों वो बजाज का स्टॉक बहुत छोटा था, तकरीबन दोस्तों तीन रुपये के आसपास था वो भी, ठीक है। तो बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक मैंने आपको बताया, तो देख सकते हैं दोस्तों ऐसे स्टॉक आपको दोबारा नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर हम यहाँ देखते हैं तो दोस्तों ये बॉक्स में कोई भी बेचने के लिए रेडी नहीं है, सभी लोग खरीदना ही चाहते हैं, ठीक है। तो सभी लोग इसलिए खरीदना चाहते हैं ताकि दोस्तों इसका प्राइस इंक्रीज होगा, ठीक है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करके जरूर इंक्रीज़ कीजिएगा दोस्तों, और फिर मिलते हैं हम आने वाले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे आने वाला वीडियो मिस ना हो जाए। और हाँ दोस्तों, कुछ भी खरीदने से पहले, कुछ भी, चाहे ये चाहे जो मैंने आपको बताया, कुछ भी खरीदने से पहले आप एक बार सोचिए ज़रूर, और अपना फंडामेंटल या टेक्निकल जो भी है वो भी अपना जो है एक बार देख लीजिए, उसका बाद कुछ ना कुछ खरीदिए, जिससे प्रॉफिट भी आपका और लॉस भी आपका ही रहेगा।